हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ यासमी बिग बॉक्स तेरा को इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए मेकर्स नए नए ट्विस्ट लेकर आ रहे हैं बिग बॉक्स के बीते अपिसोड में शो की बड़ी फैन फराखान की अदालत चली फराख की अदालत में रश्मी और सिधात ने वकील की भूमे का नेबाई और अपने टीम मेंबर्स के मुद्दो को फराख के सामने रखा इस तोरान रश्मी दिसाई ने सिधात शुकला पर आरोप लगाये कि सिधात शुकला के अग्रसिफ बेहेवियर की वज़े से घर की लड़किया अंसेफ महसूस करती हैं लेकिन फराखान रश्मी के इस बात से बिलकुँ सहमत नहीं होती है और वो कहती है कि सिधात शुकला से कोई भी लड़की अंसेफ महसूस नहीं करती है और ऐसा कुछ नहीं है फराखान के रश्मी दिसाई को गलत बता कर सिधात शुकला को सही मानने पर सोशल मेडिया यूजर्स फरा की जम कर तारीफ कर रहे हैं और रश्मी की जम कर वाट लगा रहे है ट्विटर पर बिग बॉस के फैंस ने रश्मी की बैंड बजा डाली है शली दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स फराखान रॉकिंग इट क्या आटिटू है क्या आटिटू है? बज़ की बाटिटू है जैए टूर एंड रॉकान की बजागड़ वे बजाड़ रहे हैं बिग बज़ बॉस्ट बीज़ टोल्डेंस वीज तो हांसे टूल सिस्ट इंड बीज़ बीज़ खान एंड उफिशल ओल रहे हैं that they are not looking good in camera but those losers still arguing with Farah. Rashmi is trying to portray B.B. Gibbs favoritism. Bakri, Big Boss 13. Siddharj Shukla accepted that he did the task with too much aggression and will not do that again. While Rashmi Nisai kept on arguing with Farah Khan that she didn't do anything wrong. See the difference. That's why we love Siddharj Shukla. तो देखा आपने, Siddharj को बार बार गलत साबत करने के चलते रश्मी खुद ही लोगों की नजर में बुरी बन गई है. यहीं वज़ा है कि सोशल मीरिया पर लोगों ने उनकी बैंड बजा डाली है. पता दे कि आज के अपिसोड में माहिरा शर्मा सिधार डे और आरती में से कोई एक कंटस्टन्ट बेघर हो जाएगा. कहा जा रहा है कि सिधार डे ही शो से आउट होने वाले हैं. वैसे आपको क्या लगता है? सोशल मीरिया पर लोगों ने रश्मी की वाट लगा कर ठीक किया या नहीं? हमें कमेंट करके जरूर बताएं.